अगर मैं आपको कुछ ऐसे stocks बता दूं जो फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस समय की मार्केट के अंदर आपको काफ़ी हैवी डिस्काउंट के ऊपर देखने को मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये स्टॉक रिकवर करने वाले हैं, तो आप क्या करोगे? ऑब्वियसली आप जाकर के उसको वॉच लिस्ट में रखोगे या उसके अंदर पोजीशन बिल्ड करनी शुरू करोगे। तो इसीलिए मैं आपके लिए ऐसे 10 stocks लेकर के आया हूं जो इस समय पे अच्छे प्राइस के ऊपर मिल रहे हैं और लॉन्ग टर्म में वो कंपनी आपको बहुत शानदार रिटर्न दे सकती है। ऑब्वियसली उन्होंने खुद को काफी बार प्रूव करा हुआ है। मिड कैप, स्मॉल कैप और लार्ज कैप की सारी कंपनियां देखने को मिलेंगी। मुझे एक चीज और डिस्कस करनी है कि काफी लोग ये बोलते हैं कि यार मुझे टारगेट प्राइस, सपोर्ट प्राइस बता दो, लेकिन मैं एक ऐसी कम्युनिटी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ जहाँ पे हम दोनों सीखें। मतलब मैं वीडियो के इस साइड हूँ, आप उस साइड हो। ऑब्वियसली आप कमेंट करोगे, मैं उसका रिप्लाई करूंगा, मैं कमेंट करूंगा, आप उसका रिप्लाई करोगे, तब भी जाकर के ऐसी कम्युनिटी बनेगी जहाँ पे एक रिटेल इन्वेस्टर बैठ करके आपस में डिस्कस कर पाएंगे। यहाँ पे कोई भी एक्सपर्ट नहीं है, ना मैं एक्सपर्ट हूँ, शायद ना ही आप एक्सपर्ट होगे, तो हम दोनों के दोनों एक दूसरे से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। मैं बहुत ही खुश होता हूँ जब आप लोग कमेंट करते हो और मुझे भी सीखने को मिलता है। I hope आपको भी मुझसे सीखने को मिलता है। और इस कम्युनिटी का पार्ट बनने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सकते हो। तो जल्दी से चलते हैं अपनी वीडियो की साइड। जो पहला स्टॉक मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा उसका नाम है बाटा इंडिया। अगर आप देखोगे जो इसका ऑल टाइम हाई रहा है वो रहा है करीब करीब दो हज़ार रुपये के आसपास। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये कंपनी लगातार डाउन ट्रेंड के अंदर आ गई है और डाउन ट्रेंड के बाद ये लगातार नीचे जा रही है क्योंकि जो उनकी सेल्स है वो इतने अच्छे लेवल पे ग्रो नहीं कर पा रही। लेकिन जो फुटवेयर इंडस्ट्री है वो माना जा रहा है आने वाले टाइम पे काफी अच्छे लेवल पे ग्रो करेगी। सेवन एक्स तक की ग्रोथ यहाँ पे देखने को आपको मिलेगी। बाटा एक अच्छा ब्रांड के साथ आता है और इसके पास थोड़ी बहुत प्राइसिंग पावर भी है जो कि रिलैक्सो के पास आपको इनिशियल लेवल पे देखने को नहीं मिल रही थी। जैसे ही हमारी इकोनॉमी की हालत थोड़ी सी सही होगी, बाटा इंडिया काफी अच्छे लेवल पे ग्रो करता हुआ दिख सकता है। और मेरी पर्सनल पोजीशनिंग इसके अंदर ऑलरेडी बिल्ड होनी शुरू हो चुकी है। अगर आप मेरे से पूछोगे कहाँ पे मैंने इसमें खरीदना शुरू करा है, मैंने ऑब्वियसली ऊपर खरीदना शुरू किया था, लेकिन मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो में बताया था कि मैं इंस्टॉलमेंट में इसमें इन्वेस्ट करने वाला हूँ। मेरा जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट जाएगा वो तब जाएगा जब वो करीब करीब दस परसेंट डाउन मेरे पोर्टफोलियो में दिखने लगेगी, जो कि मुझे लगता है करीब करीब चौदह सौ रुपए के आसपास या चौदह सौ पचास रुपए के आसपास आएगी ये कंपनी, तो दस परसेंट के आसपास डाउन दिखने लगेगी। तब मैं इस कंपनी के अंदर अपनी दूसरी जो इंस्टॉलमेंट है वो डाल दूंगा, उसको डाउन साइड एवरेज शुरू कर दूंगा। ये कोई फॉलिंग नाइफ नहीं है क्योंकि ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट के आसपास टूट चुकी है। दूसरी चीज इसके पास ब्रांड वैल्यू अच्छा है, तो ये काफी अच्छा स्टॉक है जो आपको सस्ते प्राइस पे देखने को मिल रहा है इस समय पे बिकॉज ऑफ मार्केट सिचुएशन। और अगर आप वहीं पे आरएसआई की बात करोगे थर्टी वन पॉइंट फोर टू के आरएसआई पे कंपनी दिख रही है, मतलब फियर जोन के अंदर आ चुकी है। जो मैं नेक्स्ट स्टॉक डिस्कस करूंगा वो है मेट्रो ब्रांड। यहाँ पे मॉल्स के अंदर इनके सारे के सारे स्टोर होते हैं जहाँ पे इनकी सेलिंग होती है, और जो कोविड का कहर था कि अब सारे सारे लॉकडाउन में फंस चुके हैं वो कहीं ना कहीं कम होता हुआ दिखा है। और यहाँ पे जो इसका पीई है वो भी इतना ज्यादा नहीं, सेवेंटी के आसपास का है और रेवेन्यू काफी अच्छे हैं। कम, मुझे लगता है यहाँ से कम से कम आपको बीस से तीस परसेंट का देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर मैं इसके बाइंग प्राइस की बात करूँ तो मैंने यहाँ पे खरीदा था, मेरे को याद है जब मैंने आपको लास्ट वीडियो बताई थी सात सौ पैंतालीस रुपए के आसपास मैंने इसके अंदर बाइंग करी थी और उसके बाद आप देखोगे यहाँ से रिकवरी आनी शुरू हो चुकी है। मुझे लगता है यहाँ पे आके एक रेजिस्टेंट मिलेगा जो कि है आठ सौ अस्सी रुपए के आसपास, और उसके बाद वापस ये कंपनी नीचे आती है अगर सेंटीमेंट थोड़े से भी खराब होते हैं।
वहीं पे अगर सेंटिमेंट सारे के सारे हमारे अच्छे होते हैं तो ये कंपनी मुझे एक ब्रेकडाउन भी दे सकती है। अब क्वेश्चन आता है कि भाई मेरे पास पोजीशन नहीं है, मेरे को क्या पोजीशन बिल्ड करनी चाहिए? मुझे मेरा सजेशन रहेगा आप पोजीशन बिल्ड कर सकते हो। ऐसा कोई मेजर दिक्कत आपको इस कंपनी में देखने को नहीं मिल रही है। अगर कोविड दोबारा नहीं आता तो काफी अच्छे फंडामेंटल इसके हैं और काफी अच्छे रिटर्न आपको दे 59.79 के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है, मतलब फियर जोन से तो निकल चुकी है। अब जो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है फाइन ऑर्गेनिक। ओरियो केमिकल इसका एक बेसिक नीश प्रोडक्ट है जिसके अंदर ये आपको लीडर कंपनी देखने को मिल रही है। वहीं पे जो पॉलीमर है वहां पे आपको सिक्स्थ लार्जेस्ट कंपनी देखने को मिलेगी। ये एक स्मॉल कंपनी भी है, राइट, तो इसी वजह से यहाँ पे वोलेटिलिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिल रही है, काफी शानदार देखने को मिल रही है। यहाँ से भी कंपनी टू एक्स थ्री एक्स हो सकती है फॉर श्योर। वापस ये कंपनी आपको नीचे आते हुए दिखी है और अपने ऑल टाइम हाई के आसपास से टच करके कंपनी नीचे आ गई है और अपने मेजर सपोर्ट के पास आती जा रही है जो कि है चार हजार चार सौ चौंसठ रुपए के आसपास। मैं मान लेता हूँ कि डाउन ट्रेंड के अंदर कंपनी जा रही है और यहाँ से भी नीचे चली जाती है, तो मुझे लगता है ये कंपनी आपको जो एक इससे भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलेगा करीब करीब चार हजार के आसपास देखने को मिलेगा। तो इस समय पे हम इसके अंदर वेट एंड वॉच करने वाले हैं और चार हजार के आसपास आएगी तो हम इसके अंदर एक पोजीशन बिल्ड करने की शुरुआत करेंगे। सेम सिनेरियो होगा हमारा, मतलब पोजीशन बिल्डिंग करेंगे स्लोली स्टेडली हम इसके अंदर पोजीशन बिल्ड करना शुरू करेंगे, एक इंस्टॉलमेंट, दो इंस्टॉलमेंट और तीन इंस्टॉलमेंट में। वहीं पे अगर आप इसके आरएसआई की बात करोगे 37.58 के आरएसआई कंपनी ट्रेड कर रही है, मतलब फियर जोन के अंदर आ चुकी है। जो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है एफएल इंडिया। ये कंपनी भी काफी अलग सी और काफी शानदार सी कंपनी देखने को मिलेगी आपको। ये एंगेजमेंट बढ़ाती है, ये लीड कन्वर्जन करती है। जैसे आपने गूगल देखा होगा कि आपको ऐड दिखाता है काफी अलग अलग प्रोडक्ट्स का, फेसबुक एड जैसे होता है वैसे ही तरीके का इनके पास प्लेटफॉर्म है और उसी तरीके का ये काम करते हैं गूगल और फेसबुक के साथ मिलकर के, काफी अच्छा इनका कन्वर्जन रेट रहता है। तो I hope आपको ये भी समझ आ गया होगा कहीं ना कहीं ये IT से लिंक है और IT के अंदर इस समय पे चल रही है दिक्कत। यही एक रीजन है जिस वजह से इसके रेवेन्यू थोड़े से कम हुए हैं और ये जो कंपनी है वापस से नीचे की साइड आ रही है। अगर आप देखते हो तो एक काफी अच्छा पैटर्न आपको देखने को मिलता है ये वाला। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसने एक बार टच यहाँ पे करा, फिर नीचे आई, फिर यहाँ किया, दूसरी बार यहाँ पे टच करा है इसने। मुझे ये लगता है कि अगर यहाँ पे एक और बार ये टच करके ऊपर चली जाए, वापस नीचे आए और थर्ड टच के अंदर ना मेरे को लगता है यहाँ से ब्रेकआउट मिल सकता है। इसे ब्रेकडाउन मिलने के चांसेस थोड़े से कम है क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये इस वाला जो जोन है इसके अंदर इसका एक मेजर सपोर्ट बनता है और मैं मान लेता हूँ कि ये इसको भी तोड़ करके नीचे चली जाती है। नौ सौ तीस रुपए के आसपास हमारा विजन होना चाहिए जहां पे ये कंपनी आकर के सपोर्ट ले सकती है। एफएल इंडिया एक अच्छी कंपनी, एक डिसेंट कंपनी आपको देखने को मिलेगी, बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं देगी आपको फॉर श्योर, लेकिन यहाँ पे आपको अच्छे खासे बीस से चालीस परसेंट के आसपास का रिटर्न देखने को मिल सकते हैं लास्ट एक से दो साल के अंदर। वहीं पे अगर आप आरएसआई की बात करोगे 39.74 के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है, मतलब फियर जोन में आ चुकी है। अब जो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है पतंजलि फूड्स। इसमें कोई दो राय नहीं है, कंपनी बहुत ज्यादा अच्छी है। अगर आप देखोगे रामदेव बाबा खुद ही इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं और काफी एक डिसेंट लेवल की कंपनी, ऑब्वियसली एचयूएल जैसी कंपनी नहीं आपको देखने को मिल रही है, लेकिन एक डिसेंट कंपनी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे जो ग्रोथ है वो काफी अच्छी हो सकती है क्योंकि आप देखोगे जो मैगी है वहां से शिफ्ट होकर लोग आटा नूडल्स की साइड जा रहे हैं, धीरे-धीरे ऑर्गेनिक के साइड शिफ्ट हो रहे हैं। ऑब्वियसली पूरी तरीके से पतंजलि फूड इसके अंदर काम नहीं करती, लेकिन कहीं ना कहीं आप देखोगे टीयर टू टीयर थ्री सिटीज के अंदर आपको इसकी साइड थोड़ा झुकाव ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसी वजह से इनके जो रेवेन्यू है वो काफ़ी अच्छे होते जा रहे हैं। अगर आप बात करोगे कि क्या हो रहा है इसके साथ, मुझे लगता है काफ़ी अच्छे अपरन दिए हैं इसने जब से इसका नया वाला आईपीओ आया है। पहला जो आईपीओ था वो रुचि सोया के नाम से था, पतंजलि फूड ने एक्वायर कर लिया, तो इसी वजह से इसका जो नया आईपीओ आया है वहां से आपको एक अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इसने अपना मोमेंटम शिफ्ट कर लिया है। जो इसका एग्जैक्ट प्राइस है जो कि मार्केट इसको देना चाहता है वहां पे ये कंपनी आती जा रही है। तो मुझे लगता है अच्छी अपॉर्चुनिटी, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे यहाँ पे पहली पोजीशन मैं बिल्ड करूंगा करीब करीब आठ सौ रुपये के आसपास अगर आ जाती है तो मुझे एक सेफ साइड देखने को मिल जाएगा, कहीं ना कहीं ऐसी चीज देखने को मिल जाएगी जहां पे मैं ले सकता हूँ, रिस्क मेरा थोड़ा कम हो जाएगा और मुझे थोड़ी चीज सस्ती देखने को मिले तो ज्यादा अच्छा लगता है। और मार्केट उसी तरीके की है, आपको अच्छी चीज सस्ते में मिल जाएगी। तो आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपए के आसपास मैं इसके अंदर पोजीशन बिल्ड करना शुरू कर सकता हूँ, करा नहीं कर सकता हूँ। अब जो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है H A L, Hindustan Aeronautics इसका नाम है। अगर आप देखोगे यहाँ पे एक पैटर्न बहुत ज्यादा अच्छा दिख रहा है, वो दिख रहा है कहीं ना कहीं ये एक तरीके का शोल्डर आपको देखने को मिल रहा है, ये एक तरीके का हेड देखने को मिल रहा है, ये शोल्डर, इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकडाउन दिया है सॉरी। वहीं पे अगर आप देखोगे तो कंसोलिडेशन है, मुझे लगता है यहाँ पे एक टच होगा। अगर ये इसको टच करके, जो टेक्निकल एनालिसिस बोलता है हेड एंड शोल्डर वाला, कि यहाँ पे टच करके इसको एक अच्छा ब्रेकआउट देना चाहिए और ये कंपनी कहीं ना कहीं टच कर सकती है ट्वेंटी एट हंड्रेड के आसपास। तो मुझे लगता है ये चीज़ हो सकती है। यहाँ पे हमें ये देखने वाली बात है कि जब ये पच्चीस सौ अस्सी रुपए के आसपास आती है तो क्या होता है, क्या वहां पे एक रेड फ्लैग देखने को मिलता है या ग्रीन डड्डा देखने को मिलता है। पच्चीस सौ अस्सी रुपए को अगर ये तोड़ती है तो सत्ताईस सौ रुपए तक ये कंपनी आपको आसानी से जाते हुए दिख सकती है। ये कंपनी भी एक डिसेंट लेवल की कंपनी है, डिफेंस सेक्टर के अंदर काम करते हैं, डिफेंस के ऊपर काफी ज्यादा बजट का एलोकेशन आया हुआ है, तो अच्छी कंपनी है, ऐसी कोई दो राय नहीं है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अच्छी है। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है तो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हो अप्रूवल्स की दिक्कत हो सकती है कहीं ना कहीं, तो इस वजह से बहुत ज्यादा एलोकेशन तो मैं नहीं दूंगा अपने पोर्टफोलियो का, एक या दो परसेंट मैक्सिमम अगर मुझे डाइवर्सिफाई करना है तो। अभी मैंने इसके अंदर होल्ड नहीं करा हुआ है। अगर आप देखोगे fifty two point four three के आर एस पे कंपनी ट्रेड कर रही है, मतलब फियर जोन से तो निकल चुकी है। नेक्स्ट कंपनी हमारी वेदांत फैशन। ये शानदार कंपनी है, आपने मान्यवर का नाम सुना ही होगा। ये एक ऐसा फैशन ब्रांड है जहां पे आपको सेल देखने को नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि पहली चीज इनके जो प्रोडक्ट है वही आपको लिमिटेड देखने को मिलेंगे, दूसरी चीज इनके प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, इसलिए यहाँ पे सेल नहीं होती। ये उतने ही प्रोडक्ट बताते हैं, बनाते हैं जितने बिक जाते हैं, तो इसीलिए इनके पास जो प्राइसिंग पावर होती है ना, जो ज्यादातर क्लोथिंग ब्रांड्स के पास नहीं होती है, वो मान्यवर के पास हमेशा होती है। और यहीं पे जो इसका आर ओ सी ई और आर ओ ई बहुत शानदार तरीके से ग्रो करता है। पीई भी जो है ऑब्वियसली थोड़ा प्रीमियमनेस आ जाता है, लेकिन पीई आपको एग्जैक्ट वैल्यूएशन किसी भी कंपनी का नहीं बता सकता। और अगर आपको क्लोथिंग ब्रांड के अंदर ही पोजीशन बिल्ड करना है तो मान्यवर एक कंपनी हो सकती है जहां पे आप पोजीशन बिल्ड कर सकते हो। इसका जो मेजर सपोर्ट बन रहा था इस समय पे ग्यारह सौ सड़सठ रुपए के आसपास, और ये कंपनी वापस से अप ट्रेंड के अंदर मूव होने की कोशिश कर रही है। फिफ्टी डीएमए के ऊपर तो जा ही चुकी है, लेकिन टू हंड्रेड डीएमए के अभी भी नीचे है।
तो जब तक इस कंपनी के अंदर प्रेशर बना रहेगा, जब तक ये कंपनी करीब करीब बारह सौ नब्बे रुपए को तोड़ करके ऊपर नहीं जाती, जैसे ही बारह सौ नब्बे रुपए को तोड़ करके ऊपर चली जाएगी, यहाँ पे आपको एक नेक्स्ट बुल रन देखने को और एक नेक्स्ट अप रन देखने को मिल सकता है। जो हमारा अगला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है doctor Lal path lab. North India के अंदर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, ऑब्वियसली रिसर्च के अंदर काम करते हैं, टेस्टिंग के अंदर काम करते हैं। आपको पता है डॉक्टर लाल पैथ लैब अगर आप नॉर्थ इंडिया में हो तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर पैथ लैब आपको देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली ब्लड टेस्ट करते हैं, बाकी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे अगर आप देखोगे जो इनका ओपीएम है वो धीरे धीरे कम हुआ है, कोविड के बाद से जो टेस्टिंग है वो थोड़ी थोड़ी कम हुई है, इसीलिए पूरी पूरी जो पैथ लैब इंडस्ट्री है उसके ऊपर एक शनि देखने को आपको मिल रहा है। और इसका जो पीई है सिक्सटी सेवन है तो लोग कहते हैं अभी भी एक्सपेंसिव है, बट अगर हम मान ले कि हाँ कोई बात नहीं, यहाँ पे ये कंपनी सपोर्ट लेती है, जो कि आप देखोगे यहाँ पे, क्योंकि इसने एक बार ऑलरेडी अपरन लिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक का, तो मैं मान लेता हूँ यहाँ पे ये कंपनी सपोर्ट लेती है। उसके बाद क्या होता है, ये कंपनी मैक्सिमम जाती है अठारह सौ पैंतीस रुपए के आसपास। अगर हमें पोजीशन बिल्ड करनी ही है, ठीक है, पैथ लैब के अंदर अगर आपको पोजीशन बिल्ड करनी ही है, डॉक्टर पैथ लैब आपको बेस्ट कंपनी देखने को मिलेगी, लीडर कंपनी देखने को मिलेगी। करीब करीब अठारह सौ तीस रुपए के आसपास ही स्टार्ट करना, बिल्ड करना, आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में दिखेगा। अगर आप पूछोगे यार अभी खरीद सकते हैं, देखो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अभी भी आपके फेवर में, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बस वो जो चार पाँच परसेंट का डिफरेंस आता है ना, वो आपके जो पोर्टफोलियो उसको रेड एंड ग्रीन करने में डिफरेंशिएट करेगा, उससे ज़्यादा मेजर कोई दिक्कत नहीं है। लॉन्ग टर्म में आपको ये कंपनी जो है ग्रो करते हुए दिखेगी, इसके अंदर कोई भी दो राय तो नहीं है किसी की भी। अब जो हमारी अगली कंपनी है उसका नाम है वेदांता। वेदांत फैशन अलग है, वेदांता अलग है, मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, आप सर्च कर सकते हो। जो वेदांत फैशन है वो फैशन इंडस्ट्री के अंदर काम करती है, जो वेदांता है वो एक एक्सट्रैक्शन के अंदर काम करती है, एंगेज है मेनली किसके अंदर, मिनरल एक्सट्रैक्शन के अंदर, ऑयल एक्सट्रैक्शन के अंदर, वहीं पे गैस एक्सट्रैक्शन के अंदर, और इन सारी चीज़ों की प्रोसेसिंग भी करती है वेदांता। अगर आप इसका पीई देखोगे तो आठ का पीई देखने को मिल रहा है, वहीं पे जो आरओसीई और आरओई है वो अड़तालीस का देखने को मिल रहा है। और अगर आप रियल टर्म में बात करते हो कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो एक तरीके का गोल्ड है, तो यही कंपनी उस गोल्ड की खान पे बैठी हुई है, उस गोल्ड को प्रोसेस करती है। और अगर आप देखते हो ये कंपनी आपको अच्छे डिस्काउंट पे भी देखने को मिल रही है। इसका जो ऑल टाइम हाई रहा है वो रहा है साढ़े चार सौ रुपये के आसपास, और इस समय पे ये कंपनी आपको करीब करीब तीन सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रही है और धीरे धीरे करके अप ट्रेंड के अंदर जा रही है। इसमें कोई दो राय नहीं है, इनका फंडामेंटल एक डिसेंट लेवल पे आ चुके हैं, काफी ज्यादा फ्लक्चुएट करते हैं सप्लाई एंड डिमांड पे, तो थोड़ा बहुत ट्रिगर करते हैं, लेकिन अच्छी कंपनी है, कोई दो राय नहीं है इसके अंदर। प्राइस भी इसके अंदर एक डिसेंट आपको देखने को मिल रहा है। वैल्यूएशन ऑब्वियसली एक डिसेंट है, काफी कम वैल्यूएशन है, आठ का पी है, मतलब वैल्यूएशन काफी कम है, लेकिन वहीं पे आरओसीई काफी अच्छा है। इस वजह से मुझे लगता है इसके अंदर पोजीशन बिल्डिंग हमें अच्छी देखने को मिल सकती है, क्योंकि वैल्यूएशन काफी अट्रैक्टिव है इस समय पे। तो लास्ट कंपनी हमारी लेकिन लीस्ट नहीं है, उसका नाम है हैप्पीएस्ट माइंड। इनकी जो मैनेजमेंट है वो बहुत शानदार है, उन्होंने विप्रो को भी बनाया है, उन्होंने माइंडट्री को भी बनाया है, अच्छी खासी बड़ी पोजीशन पर रहे हैं, सीईओ वाली पोजीशन पर रहे हैं।
जो इसके इस समय पे ओनर है, राइट। लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं इस कंपनी के बारे में कि जब उनका देहांत हो जाएगा तो क्या होगा, क्योंकि 80-85 साल के वो ऑलरेडी हो चुके हैं। तो उन्होंने बोला है कि मैंने ऐसा प्रोसेस ही सेटअप कर दिया है जहां पे उनके होने ना होने से कोई मेजर फर्क नहीं पड़ेगा, ये कंपनी काफ़ी अच्छे तरीके से रेवेन्यू बना पाएगी। ऑब्वियसली एक कंसर्न है, जब कोई इंसान नहीं होता तो कैसा होगा वो ना होने पे ही पता चलेगा। हम तो चाहेंगे उनकी उम्र 100 के आसपास हो। लेकिन अगर आप देखोगे ये जो हैप्पीएस्ट माइंड है ये अपने मेजर सपोर्ट के आसपास आ चुकी है। यहाँ पे देखो ये वाला जोन है। आप बोलोगे यार आपकी सारी कंपनियां मेजर सपोर्ट के आसपास है। भाई मार्केट सिचुएशन कंपनियों को नीचे लेकर के आता है, स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनियों को भी, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको, करीब करीब आठ सौ, आठ सौ तीस रुपए के आसपास ये कंपनी आती है, कंसोलिडेट करती है और वापस से ये जो ग्रीन डंडे हैं ये ऊपर लेकर के जाते हैं इसको। तो मेरा हिसाब रहेगा कि अगर आपकी पोजीशन बिल्डिंग का अगर आपका मन है पोजीशन बिल्ड करने का तो पहले इंस्टॉलमेंट आप डाल सकते हो। अगर आपने ऊपर खरीदा हुआ है तो डाउन साइड एवरेज भी आप इसके अंदर कर सकते हो, अच्छी अपॉर्चुनिटी, कोई दिक्कत नहीं है। होल्डिंग पीरियड अगर आप अभी खरीद रहे हो तो 6 से 7 महीने के अंदर आपको 10 से 15% का आप देखने को मिल सकता है। वहीं पे अगर आप डाउन साइड एवरेज कर रहे हो तो आपको ही पता होगा जो आपका प्राइस है वो कितना आ रहा है, उस हिसाब से आपके रिटर्न वेरी कर सकते हैं। ये थे हमारे ऐसे 10 स्टॉक जो मुझे लगता था मुझे आपके साथ डिस्कस करने चाहिए। आपका क्या विजन है इन साइड 10 stocks के बारे में, आपके कौन से पोर्टफोलियो में है या फिर नहीं है, या फिर अगर आप इसके आगे भी कोई जानकारी देना चाहते हैं हमें जो इस वीडियो के अंदर मिसिंग है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरे को बहुत खुशी होती है जब आप ऐसी वीडियो के ऊपर कमेंट करते हैं। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.